Vikas Dubey के एनकाउंटर पर अखिलेश यादव बोले, कार नहीं पलटी, सरकार पलटने से बचाई गई। शातिर अपराधी विकास दुबे शुक्रवार को कानपुर में उत्तर प्रदेश एसटीएफ के साथ एनकाउंटर में मारा गया। जिस तरह से ये एनकाउंटर हुआ, उस पर भी कई तरह के सवाल खड़े हो गए हैं। इस संबंध में उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव और बसपा सुप्रीमो मायावती समेत कई नेताओं ने अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं दी हैं। मध्य प्रदेश के Ujjain महाकाल मंदिर से पकड़ा गया दुर्दांत अपराधी विकास दुबे शुक्रवार को कानपुर में उत्तर प्रदेश एसटीएफ के साथ एनकाउंटर में मारा गया। इस एनकाउंटर पर सूबे के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने सवाल उठाते हुए कहा कि दरअसल ये कार नहीं पलटी है, राज खुलने और सरकार को पलटने से बचाया गया है। उन्होंने ये बात ट्वीट करके कही। अखिलेश के अलावा मायावती, प्रियंका गांधी, Digvijay सिंह समेत अन्य नेताओं ने भी इस एनकाउंटर को लेकर प्रतिक्रियाएं दी हैं। मायावती ने इसे लेकर सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में निष्पक्ष जांच की मांग की है। मुठभेड़ में विकास दुबे की मौत पर बसपा सुप्रीमो मायावती ने कहा, Kanpur Police हत्याकांड की तथा साथ ही इसके मुख्य आरोपी विकास दुबे को मध्य प्रदेश से कानपुर लाते समय आज पुलिस की गाड़ी के पलटने व उसके भागने पर यूपी पुलिस द्वारा उसे मार गिराए जाने आदि के समस्त मामलों की माननीय सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। यह उच्च स्तरीय जांच इसलिए भी ज़रूरी है ताकि कानपुर नरसंहार में शहीद हुए आठ पुलिसकर्मियों के परिवार को सही इंसाफ मिल सके। साथ ही पुलिस व आपराधिक राजनीतिक तत्वों के गठजोड़ की भी सही शिनाख्त करके उन्हें भी सख्त सज़ा दिलाई जा सके। ऐसे कदमों से ही यूपी अपराध मुक्त हो सकता है। विकास दुबे के एनकाउंटर पर कांग्रेस की नेता प्रियंका गांधी ने प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने ट्वीट करके कहा कि अपराधी का अंत हो गया, अपराध और उसको संरक्षण देने वालों का क्या। कांग्रेस के नेता Randip surjewala ने मुठभेड़ में विकास दुबे की मौत पर कहा, विकास दुबे एनकाउंटर में मारा गया। कई लोगों ने पहले ही ये आशंका जताई थी, पर अनेकों सवाल छूट गए। नंबर एक, अगर उसे भागना ही था तो Ujjain में सरेंडर ही क्यों किया? नंबर दो, उस अपराधी के पास क्या राज थे जो सत्ता शासन से गठजोड़ को उजागर करते? नंबर तीन, पिछले दस दिनों की कॉल डिटेल जारी क्यों नहीं?
एक सबसे बड़ा सवाल यह भी है कि विकास ने आत्मसमर्पण के लिए उत्तर प्रदेश के बजाय मध्य प्रदेश को क्यों चुना? इस पर भी लोगों की निगाहें हैं। क्या यह कदम दस्यु सरगना फूलन देवी और मलखान सिंह को ध्यान में रखकर उठाया गया था, या फिर किसी बड़े राजनीतिक हस्तक्षेप की वजह से ऐसा किया गया? अगर इस पूरे मामले की निष्पक्ष जांच हो सकी तो शायद कुछ ऐसी बातें सामने आएं जिससे सत्ता पक्ष और विपक्ष के साथ ही ब्यूरोक्रेसी में बैठे काफ़ी लोगों की रात की नींदें हराम हो सकती हैं। Abid Naqvi, press9 news, Mumbai.